एक ही बार भर नहीं दिए ताकि ऐसा में बिछाने में दिक्कत होता है।
और देखिए मानसिक पापा कितना सब दोनों लोग मिल के चाचे भतीजे इतना सब बिछा दिए।
नए वाले घर पे एक करकट रख लो, उसी पे रह जाओ। तो बताइए आप लोग कि इधर से पूरा पानी भर जाएगा। वहाँ Toilet का जो सीट बैठेगा ना, इसमें बैठेगा। और ये है चार बाई पाँच ना। हमारे कुतुल तैयार हो गई है, देखबो है तकबो, बाप रे बाप रे, बहुत ज़्यादा थकान हो गया एकदम से। और हो जाता है तो बाउंड्री करा लेंगे।
तो पता नहीं था कि इधर आएंगे कैसे, क्योंकि ईंट जो रखा है वहां तक पानी चढ़ जाता है।
ये चीज़ हम सोचे ही नहीं था कि वहाँ वहाँ जाने के लिए, घर में जाने के लिए तो चलो हम सोच रहे थे कि मिट्टी डलवाएंगे, बाउंड्री कराएंगे, लेकिन Toilet तक आने के लिए भी तो दिक्कत है इधर।
सोच रहे थे।
दोस्तों कैसे आप सब, उम्मीद अच्छे होंगे, नब्बे छह। स्वागत है आप सभी का एक और न्यू ब्लॉग में।
हम्म हम्म हटो इधर
दोस्तों अभी सुबह सुबह हो गया है और सुबह सुबह ही चींटियाँ पता ना कहाँ गायब हो गई।
ना, धो के झाड़ू लगा के साफ कर दो,
<laughs> ना हैजकिया वाला चींटियाँ कहाँ गई, यहाँ पे जो थी पता ना, यहीं पे पूरा छाप दे रही रात को डेली।
देखो
इस जगह पे आखिर है क्या? आम के वजह से तो नहीं आ रही, लेकिन आम के वजह से आती तो आम में जाती ना। यहाँ पे ये पूरा ये पकड़ के दीवार यहाँ तक, इधर से ये बांस के वजह से भी हो सकता है खजा ना, बांस में भी चींटी आती है ना।
दीदी गायब हो गई।
हम्म
अब मम्मी ने दीदी को भगा दिया।
तो अभी घर को धो रही है काजल और
क्योंकि बहुत बदबू दे रहा था, पूरा पंख वगैरह चींटियों का था।
हम्म हम्म तो धोना भी जरूरी है। गैस भी धो दी है, तनी पानी देना, चाय उठा दे तो पे वो। तो चलिए आप सब बने रहिए और आज देखते हैं कुछ कुछ काम करना है हमें, और जैसा भी होगा आप सबको देखने को मिलेगा। और उम्मीद है कि आप सब इस वीडियो को अभी से लाइक कर देंगे। अभी बाहर में आए थे और रात को बारिश रात को भी हुआ है और इधर देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा कीचड़ हो गया है पूरा रास्ते में ही, पैदल भी चलने से डर लग रहा है। और आज कैसे ना कैसे करके ये वाला स्लैब जो हम लोग बनवाए थे उसके लिए, टैंकी के लिए, तो वो आज कैसे ना कैसे करके रखवाना है ऊपर में टैंक पे, ताकि हमारा जोड़ाई होकर Toilet सीट बैठ जाए जल्दी से, ताकि आने वाला बारिश में प्रॉब्लम ना हो। और ये देख सकते हैं ये बच्चों ने सब तोड़ ताड़ के पता ना क्या किया है इस चौके पे लाके। चौकी भी अंदर रखना है क्योंकि यहाँ पे भीगेगा तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। उधर से वो जुड़वा के उस पर एक टीन रख देंगे, करकट एल्वेस्टर, ताकि वो चौकी और भी कई चीज़ें हैं जो कि अंदर आ जाएगा। ये सब काम करना है, बाकी देखिए कब तक होता है। अभी बड़े पापा को बुलाते हैं और पूछते हैं, आइडिया लेते हैं। अभी खाने में बनाने जा रही है काजल, पहले तो देखो पकड़ पकड़ पकड़,
मैंने यही बोला जाला काजी डेरा गर्ने हो।
अभी वो उतना तेज बोल रहे था वो तो ना उठा लो।
जीजू
थोड़ा सा गिर ही गया।
रोज चलता गिरा बोल दो तो नहीं सोना की।
तो किंग बोलते हमको नहीं देखा देखा तो गिरल देखा देखा, तो क्या बोलते हैं, तो ऐसे बोलता है ऐसे, काजल देखो ना दूध गिरने वाला है, ऐसा बोलता है। <laughs> अरे मजाक करते। तो अभी दोस्तों दाल बन रहा है, देख सकते हैं दाल काजल निकाल रही है, और इधर दूध गर्म हो रहा है, उधर चावल बन रहा है, और दाल के साथ बनेगा सब्जी। तो ये मानसी सो के खेल रही है, देखो इधर देखो। अभी हमारा स्लैब उठाया जा रहा है, और तेज और तेज धस गई। और इधर से दो बांस ऐसे लगा के इधर से ठेलेंगे पूरा तरह से, और उठा के भी
यूट्यूब पर चढ़ गइल सब।
अभी एक उठा के रखा गया है बहुत ही मुसीबत से, दूसरा का प्लानिंग चल रहा है। कितना घंटा लागल एगो में? एक एक घंटा लागल। हाँ तो काजल का कान में कुछ शायद घुस गया है, चींटी वगैरह कुछ, तो अभी हॉस्पिटल आए हैं दिखाने के लिए। बाकी स्लैब व्लैब तो रखवा दिए थे, अभी डॉक्टर साहब है नहीं, आने दीजिए। काजल का इलाज करा के ले आ दिए हैं, कह रहे थे कान में कुछ चींटी वगैरह घुस गया है, बट डॉक्टर साहब बोले इन्फेक्शन है, चींटी नहीं घुसा। बार बार खोदा तो रहा जा रहा था, वो इन्फेक्शन हो ना। और स्लैब दोनों रखवा दिए हैं। सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो था वो हमारा ख़त्म हो चुका है। और अभी क्या करने वाले हैं हम लोग, मसाला बना के इसको पैकिंग करेंगे। बहुत ज़्यादा थकान हो गया एकदम से। अभी इतना सारा काम है, इसमें से ईंट कम से कम दो तीन सौ ईंट आंगन में ले जाकर बिछा देंगे, ताकि गाड़ी निकालने और लगाने में आसानी होगा। और मतलब कि निकलने में मानसी भी गिर जाती है, ऐसे पाक कीचड़ हो रहा है तो खाली बिछा देंगे, ओनली सोलिंग जैसा कर देंगे, मसाला वगैरह नहीं लगाएंगे कुछ भी। तो चलिए सारा ईंट ले चलते हैं हम। और बड़े पापा उधर फिनिशिंग कर रहे हैं, मतलब कि छोटा छोटा होल जो है वो बंद कर रहे हैं। तो चलिए फटाफट से ईंट रखते हैं इधर। दोस्तों ईंट बहुत सारा रख दिए हैं हम और अनुज मिलके, देख सकते हैं। चलिए इसको बिछाना उधर से स्टार्ट करेंगे। बड़े पापा बता देंगे जैसे बिछाना है उस तरह से बिछाएंगे पूरा। एक ही बार भर नहीं दिए ताकि ऐसा में बिछाने में दिक्कत होता है। फिर भी इतना कुर्सी अनुज हो में रखा करकटवा वाला में आराम से। सुना सुना है जहाँ। अभी आंगन में बिछाना स्टार्ट कर दिए हैं ईंटें। <laughs> सेटअप बनाना है रील्स बनाने के लिए। क्या बेटा नहा रही है लेलन, हाइल हाइल क्या कर बकरी है, अनुज का बकरी। <laughs> हमरे कुतुल तैयार हो गई है, देखबो हन तकबो, बापरी बापरी ठीक भाई करते तो
और ये साड़ी कैसा लग रहा है बताइए, एकदम हल्का ऐसे पहन
<laughs> काफ़ी अच्छा लग रहा है।
मिस्टर
आ! बंद हो गया।
जो आए शादी से मिलता ना वही वाला।
हाँ, और अभी काजल थोड़ा सा खाना वाना खा के फिर आएंगे इधर, वीडियो बनाएंगे। और हम सारा ये देख सकते हैं, इतना तक तो सजा दिए पूरा। अब अच्छा लग रहा है क्योंकि बारिश आ रहा है ना, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा। अब गाड़ी कहीं से भी लाएंगे ना तो यहीं पे लगा के अपन धो लेंगे ना, नहीं तो ऐसे मिट्टी छोड़ने के बाद जंग खा जाता है। तो ये सही है, इसलिए कर रहे हैं। इसको वहाँ तक कर देंगे, दरवाज़ा तक, ये वाला दरवाज़ा तक हो जाएगा सही ना। क्या है सर,
एक ढेर पानी ना गिरा दिया ना तो बच बच हो जाए नीचे तो पूरा पाक फेंक दे।
ऊपर पाक फेंक दे बट।
नीचे ज़्यादा पानी गिरे फूल फूल के तो पंखिया कहाँ जाएगी।
अच्छा तो रोड पर धोकर लिया के लगा दूँ, क्या दिक्कत हो उसे ना।
दोस्तों देख सकते हैं अभी मैं खाना खा रही हूँ, क्योंकि सुबह में ना बारह बजे में खाना तो सुबह ही आठ नौ बजे बना देती, लेकिन बारह बजे में मैं थोड़ा सा भिंडी और चावल खाई थी, थोड़ा सा दवा खाने के लिए। उसी टाइम से उल्टे जैसे मियाज होता, मैंने पापा बोले खाना खा लो मियाज चेंज हो जाएगा, तो इसलिए दाल चावल भिंडी भुजिया खा रही हूँ। और इसको सजाएंगे। और घर में मैं सारा काम कर रही थी, बहुत सारा कपड़ा पड़ा था, धोई सारे घर को सफाई करके, क्योंकि कल से सोमवार मतलब कि क्या कहते हैं आ, वही सावन चढ़ जाएगा, तो आज ही सब सफाई सारा कुछ कर दिए। अब खाली इसको बिछाने को बचा है और एक रील शूट करना बस। दोस्तों अभी मानसी को नहलाए थे ना तो सो गई है, और हम भी थोड़ा सा रेडी वेडी हो गए हैं क्योंकि एक रील शूट करना था प्रमोशन वाला, इसलिए। और देखिए मानसिक पापा कितना सब दोनों लोग मिल के चाचे भतीजे इतना सब बिछा दिए।
हाँ,
दोस्तों अभी देख सकते हैं सारा आंगन हो गया, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। और हम बैठ के यहीं पर वीडियो एडिट कर रहे थे। आप लोग बोल आप लोग बोलेंगे क्या बैठे बैठे
यहाँ से इधर नहीं बनाए ना दुआरी पे ये वाला, क्योंकि यहाँ तक आप सोच रहे होंगे कि ये टेढ़ा मेढ़ा क्यों बनाए, तो ये गेट के लिए, क्योंकि इधर से ये आएगा और इधर से ये जाएगा, यहाँ बांध देंगे, ताला लगा देंगे।
गाड़ी लगेगा यहाँ।
और नहीं तो इधर तो ये खुल जाएगा, लेकिन ये वाला अगर इधर लगाएंगे इधर साइड तो ये वाला नहीं खुलेगा, इसलिए ऐसे बनाए सब सोच समझ के ना।
चल ठीक मैम, जैसा भी हो गया बहुत अच्छा लग रहा है हमारा आंगन।
थोड़ा सा यहाँ पे मसाला वसाला डाल के इधर से कर देंगे ताकि चढ़ाने में दिक्कत नहीं हो ना।
हम्म
हम जाते नहाया,
जाइए इधर कपड़ा में डाल दे। शिवम शिवम नमन नमन ना सिलवटिया है खड़ी है रख दे।
रुक जा पार
अच्छा ठीक है, थकल बना। दोस्तों आंगन बन गया और चलिए दिखाते हैं बाबा क्या कर रहे हैं। सुबह तो कल से कम काम लग जाएगा। मसाला थोड़ा सा बना था ना तो वही उबार गया, तो उसी पर ईंटा लगा रहे हैं, वही करते हैं।
तबे गाड़ियों धोए हम। हाँ
देखा तो एक्सपर्ट होता बनना को। चलिए दिखाते हैं। और अभी हमको रील शूट करना है, अंधेरा होते जा रहा है, देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है ना। बारिश में एकदम हरा भरा हो जाता है। कैसे मैं कैमरा करती हूँ ऐसे।
इतना
बड़का जी रहे दा अब मसालवा काम बा दू तसला
हाँ, मसाला मिला
आए
मसाला बना दे।
बाय मसाला ढेर है,
ऐसा हो जाके चढ़े वाला गड़िया चढ़े वाला थोड़ा सा बना पड़ी जा। आ अंदरवा बांसवा जौन बा नु रखल चींटी जहाँ से निकल से उ पैक कर दिया वाला।
चींटियाँ निकला था वो सारा पैक कर दम।
आ लक्ष्मण रेखा वो जाके खींच दिया जाए।
वो तो बहुत ही खानी बाजी है, चौक खानी है दोस्तों।
हाँ तो वो खींचा जाए तो ना जाएगा सामान।
चल जाता है खींच के दे दे, देख लेनी एक्सपेरिमेंट में भी देख ले बानी, चल जल्दी सन।
खींच लो चल चलो तो ये झूठो मूठो पोलाइले वालों का बना के।
थोड़ा सा ही रहेला। और हमारा टंकी देख सकते हैं रेडी। कैसे भी एक एक काम करा रहे हैं दुखे सुखे। अब देख सकते हैं आप सबको प्यार और सपोर्ट से हो सके तो बाउंड्री भी करवाने वाले हैं, है ना। अभी मानसिक पापा मेरा फ़ोन यहीं पर छोड़ के चले गए थे, चलिए ले लेते हैं। तो कोई आएगा गाड़ी से, गाड़ी पर से गाड़ी का फ़ोन उठाएगा चल देगा। आप सबसे निवेदन है कि थोड़ा वीडियो हम लोग का शेयर किया कीजिए, क्योंकि बारिश के मौसम बहुत ज़्यादा परेशान रह रहे हैं। थोड़ा सा ऐसे सपोर्ट हो जाएगा। और सीढ़ी को भी कल बनाएंगे अच्छे से। तो दोस्तों अभी ना देख सकते हैं मेरे हाथ में ये रेड वाला, इधर रेड और अंदर भी बहुत सारा रेड रेड हुआ है, क्योंकि मैं वीडियो एडिट कर रही थी वहाँ बैठ के पूरा चींटियाँ घुस घुस के काटी है। और देखिए सनसेट हो रहा है, कितना सुंदर लग रहा है ना एकदम।
अरे ये तो इंग्लिशो बोला तारी दादा। <laughs>
देखिए दोस्तों ऐसे ही खाते हैं, क्या हो जाए कभी कभी मार लेते हैं शौक से।
सभी का ना दोस्तों बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि आप लोग नए वाले घर पे एक करकट रख लो उसी पे रह जाओ। तो बताइए आप लोग कि इधर से पूरा पानी भर जाएगा, वहां तक जाएगा पानी।
हाँ पूरा वहाँ हम लोग का घर आधा हो जाता है।
तो जब तक इस जब तक यहाँ बाउंड्री नहीं होगा, मिट्टी नहीं डलेगा। देखिए मिट्टी डलवाए तो फिर बाउंड्री होना जरूरी है, क्योंकि मिट्टी इधर उधर चला जाएगा और मिट्टी डलवाने के लिए बाउंड्री चाहिए। अब बाउंड्री करवाएंगे तो पैसे बहुत ज़्यादा लग रहा था, अभी पॉसिबल ही नहीं हो पा रहा है। किसी तरह से सोच रहे हैं, दिमाग वमाग लगा रहे हैं, इसलिए ये आप लोग सोच रहे होंगे ये दो नंबर वाला ईंटा है, जैसे कि होता है ना एक एक नंबर होता है और उसके बाद वाला ईंटा है, मीठा ऑयल बोलते हैं शायद इसको, मीठा वाल ना बड़का जी,
बहुत ज़्यादा दिमाग दौड़ा रहे हैं। हाँ
मीठा हुआ।
अवल, मीठा अवल
यही कहा मीठा आवल।
हाँ।
तो ये वाला ना मतलब कि तेरह हज़ार रुपये मिला था ट्रॉली, और वो वाला जो एक नंबर आता है जो इसमें लगा है, हाँ वो उन्नीस हज़ार दो सौ पाँच, हाँ मतलब छूट छुड़वाते हैं <laughs> जो रेट है वो उन्नीस पाँच सौ।
घर बनवाए हैं जिससे वो उन्नीस हजार पाँच सौ पाँच सौ गिरता है, लेकिन दो सौ हम लोग
तो इस वजह से मतलब बाउंड्री इसी वजह से थोड़ा ये वाला ईंट लगवा रहे हैं, क्योंकि पैसे की कमी से। और देखिए सोच रहे हैं अगर हो जाता है तो बाउंड्री करा लेंगे, है ना।
बहुत कोशिश में लगे। और हमारा सड़िया दिखाए ना कितना सुंदर लगता है, दिखाए ना कितना सुंदर चमक रहा है एकदम।
और <laughs> सूरज के रोशनी पे तो अगर बाउंड्री हो जाता तो बहुत ही अच्छा हो जाता, क्योंकि बाउंड्री होने के बाद से मिट्टी डल जाता तो जाने आने लायक पहले रास्ता बन जाएगा ना, तब ना उस पर करकट रख के रख सकते हैं, है ना।
हम्म हम्म।
और सारे लोग बोल रहे हैं कि दो तीन साल से बारिश अभी ढंग से नहीं हो रहा है, होगा तो पूरा इस घर में पानी घुस जाए, क्योंकि आप लोग पिछले साल कुछ बारिश नहीं हुआ था फिर भी वहाँ तक पानी चला गया था।
हम्म
तभी सोच रहे हैं कि कैसे भी करके मिट्टी डलवा देते हैं ना, तो वो घर में कहीं गिर उर गया तो इसमें आके करकट रख के रह लेंगे।
<laughs> नहीं गिर नहीं जाएगा वैसे, लेकिन दिक्कत बहुत ज़्यादा हो सकता है, पानी आ सकता है, उसमें पानी लग सकता है, जो भी प्रॉब्लम हो सकता है, मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम जो है कि है हो सकता है।
मोबाइल हैगा ऊपर रखे हैं सुबह
है ना, दर्द करने लग रहा है, तो इसलिए जब तक रास्ता नहीं बनेगा तब तक उस पर कुछ नहीं रख सकते करकट वगैरह।
हम्म
इसी वजह से दौड़ धाप कर रहे हैं ताकि जल्द से जल्द इसका बाउंड्री करा के थोड़ा भी मिट्टी डलवा ले ताकि पानी पानी ज़्यादा दिक्कत नहीं।
आने जाने का बाउंड्री डलवा के अगर मिट्टी डलवा देंगे थोड़ा सा भी तो पानी अंदर नहीं आएगा।
हम्म तो उस पर करकट वगैरह रख के रह सकते हैं। बट देखिए क्या होता है, क्योंकि अगर ऐसे में खाली करकट रखना होता तो यही वाला करकट ना रख देते, लेकिन दिक्कत यह है कि आने जाने का रास्ता, मिट्टी डलवाएंगे तो बाउंड्री कराना पड़ेगा, यही दिक्कत।
और हमारे यहाँ मिट्टी अभी कितना रुपये trolley मिल रहा है?
<clears throat> साढ़े तीन सौ
साढ़े तीन सौ रुपये ट्रॉली।
पिछले साल गिरवाए थे हम लोग दो सौ अस्सी रुपये ट्रॉली, इस साल साढ़े तीन सौ, और अगले साल गिरवाएंगे तो मेरे ख्याल से चार सौ या साढ़े चार सौ हो जाएगा ना,
कम से कम पचास ट्रॉली। हम्म और कम से कम मिट्टी इसमें पचास ट्रॉली लगेगी। तो आप लोग मतलब थोड़ा सा एकदम काम चला हूँ तभी नहीं हो पाएगा, क्योंकि वहां से यहाँ तक एकदम
पचास ट्रॉली। अच्छा रास्ता भी नहीं होगा यार। <laughs> वो देख रहे हैं वो न्यू है, वो घर वाला जो वो है, और यहाँ तक मिट्टी डलेगा, ये जो आगे वाला बना है, तो कम से कम इसमें अगर पूरे तरह से भरवाए दो सौ ट्रॉली निश्चित है, और काम चला काम चलाने के लिए भरवाएंगे तो वही साठ सत्तर ट्रॉली में मतलब ऐसे पत, पतला करके रास्ता बन सकता है, है ना।
ये से आने जाने का हो। बाउंड्री दे के पतला करके रास्ता,
तो यही सारी चीज़ें थी दोस्तों, आप सबका कमेंट आया था, उम्मीद करते हैं आप सब।
समझ गए हो।
हाँ Toilet का जो सीट बैठेगा ना इसमें बैठेगा, और ये है चार बाई पाँच ना बड़का जी, चार बाई पाँच बानू,
चार बाई पाँच नहीं, चार बाई पौने छः बा।
चार बाई पौने छः।
ठीक नौ इंच।
हाँ और इधर से ना हम लोग यहीं से रास्ता बना देंगे, यहाँ से जैसे कि इधर का जितना ही मिट्टी है ना, इधर इधर जो है ऊंचाई पे वो वाला मिट्टी ला के थोड़ा थोड़ा यहाँ भर देंगे, और थोड़ा बहुत बचेगा तो ईंट का जो इस तरह वो बनाए हैं उसी तरह यहाँ ही बना देंगे, और इस पे चढ़ो और इसमें घुस जाओ। तो सबसे जो बड़ा प्रॉब्लम था यहाँ का, सबसे बड़ा, वो अभी मतलब हमारा सॉल्व होने वाला है, होने क्या होने वाला है, हाँ हो रहा है।
वो सॉल्व हो हम हो रहा है
यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम था। और काफ़ी लोग हमारे यहाँ फंक्शन में भी आते हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाता है, उनको ले बाइक पे ले जाता हूँ उस वाले घर पे उधर।
बाद में इसको तोड़ देंगे। हम्म
<laughs> तो अब ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया। बाकी अब दो तीन और प्रॉब्लम है, वो ये वाला क्लियर हो जाएगा ना, बाउंड्री और मिट्टी, उसके बाद से आधा टेंशन, आधा सारा नहीं, फिफ्टी परसेंट टेंशन ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि उसके बाद से आने जाने का रास्ता हो जाएगा।
तो सारा टेंशन नहीं हो हाँ आधा, क्योंकि पानी यहाँ लगता है बहुत
तो ये तो है ही, कुछ भी तिरपाल उरपाल कुछ भी टांग के रह सकता है, है ना।
और लेटरिन में भी आना मुश्किल हो जाएगा, इधर पूरा पानी बढ़ जाता है।
हाँ ये तो सोचबे ना कनिया का जवाब।
दोस्तों अभी बनवा तो रहे थे लेटरिन, अभी इनको पता नहीं था कि इधर आएंगे कैसे, क्योंकि ईंट जो रखा है वहां तक पानी चढ़ जाता है, सोच रहे थे।
ये चीज़ हम सोचे ही नहीं था कि वहाँ वहाँ जाने के लिए, घर में जाने के लिए तो चलो हम सोच रहे थे कि मिट्टी डलवाएंगे, बाउंड्री कराएंगे, लेकिन Toilet तक आने के लिए भी तो दिक्कत है इधर, है ना।
हम्म तभी बड़े पापा बोल रहे हैं जैसे होता है वैसे धीरे धीरे सब कुछ हो जाएगा। ये सारा माटी काट के पतरे के वहाँ से यहाँ ले डेरार बना देंगे और उस पर बिछा देंगे।
और उसमें दो दो ईंट बिछा देंगे।
इतना है मेहनत कमी है मटिया कटिंग का है।
हाँ सारा इधर रखा जाएगा
हम्म
पति।
और सारा इधर बिछा देंगे।
हाँ, ऐसे पतला करके रास्ता की तरह बना देंगे हल्का हल्का ना, हो जाएगा।
हम्म बहुत ज़्यादा सुन सुन के टेंशन हो जा रहा है कभी कभी, क्या करें।
<laughs> क्या हुआ बेटा, मम्मा को ढूंढ रही हो?
मम्मी कहाँ गई?
मम्मी बाहर है, देखो अपना घर बन गया। चलो चलो देख लो देख लो घर कैसे बना है। चलो बेटा देखो घर बन गया ना, ये देखो देखो कितना अच्छा लग रहा है ना।
देखो
ये पापा ने बनाया और बाबा ने बनाया, हाँ दोनों लोग मिल के बनाए।
दोनों ना है।
आपको अच्छा लगा?
हाँ, इधर भी नहीं बनाया अभी तो।
इधर भी नहीं बना अभी?
हाँ
नहीं, अब इसमें मिट्टी नहीं लगेगा, जम्स नहीं लगेगा, है ना? आप पहले डरती थी ना आते हैं बाहर, अब खुद से चले आओगे, है ना?
हाँ हम्म हाँ हाँ, डूब जाऊंगी, मैं डूब जाऊंगी नहीं होता।
हम्म हैं? डूब जाओ, डूब जाओगी?
हाँ,
नहीं डूबोगे। तो चलिए दोस्तों इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, और जैसा भी होगा आप सबको डे बाय डे अपडेट मिलता रहेगा। और उम्मीद है कि आप सबको ये वीडियो हमारा पसंद आया होगा, और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड दुआ कीजिएगा एंड दुआ कीजिएगा जल्द से जल्द हमारा घर बन जाए।
अब तो कमेंट शेयर और दुआ कीजिए प्लीज प्लीज। न्यू वाला घर हमारा बन जाए।
हाँ तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, take care, bye bye.
Bye bye.